शाबाद डेरी में एक लड़की की हत्या कर दे गए जिसकी उम्र महज 16 साल ती और इसमें एक के बाद एक कई किरदारों को नाम आ रहा है एक किरदार है नाम जवरू उर्फ अजय या कह लीजे अजय उर्फ जवरू लोग ये कह रहे हैं मेरी कुछ नावाले बच्चों से बाहत हुए उनका चारा हम नहीं दिखा सकते हैं उनका ये कहना है कि जवरू की मुलाकात दस दिन पहले उस लड़की से हुई थी उसने बोला कि बिया ऐस ऐसी बात है एक लड़का मेरे को टोर्चर कर रहा है और धंकी दे रहा है बदमास हु क्यों? क्यूं टोर्चर कर रहो बात खतम करो इंपर ही इतनी बात करने के बाद हम वहां से आ गए थे तो फिर अगले दिन उसका मदर ही करा उसमिल यहीं बात ठाट जाम उवा उसकी जान गई उसके पहले आखरी बार आपकी बात्चीत लड़की से कब होई ते आखरी बार सर कोई बात्चीत मेरी कोल वगेरा पर कोई बात नहीं वो फेस्ट फेस आगे मिली थे करीबी लोग हैं लड़की के और जो साहिल ता जिसने हत्या की उनका यह कहना है कि जवरू और साथ में लड़की जिसका नाम बताया जा रहा है दोनों मिलकर धंकाने के लिए साहिल के पास कहुँचे किसी को नहीं अब देखो ऐसे भसाने के लिए तो दुनिया बाते बनाती है कि हम मर रहे हैं तो इसको भी मरवाएं ठीक है यह तो दिल की रिवाज है एक मर रहा तो दूसरे को लेकर डूब हैं ऐसा कुछ नहीं था हम उससे मिले थे वह यहां पे 15-17 लड़के लेकर खड़ साक्षी से लड़की ती जिसकी मौत हुई अत्या कर देगी उससे कोई बातचीत पहले हुई तो वह 27 तारी को फेस टू फेस ही मिले थी 27 मई तो फिर उसके बाद 28 तारी को उसका मड़र ही कर दिया अब कैसे किया कैसे ने किया विया तो देखो क्या जाने जब लड़की पास आई तो बहुत घबराई हुई थी क्या उसका हावाव कैसे थे तो आपके बैठी हुई थी मेरे पास आके बैठी ती तो उसने में पूरा अराम से बैठके रिलेक्स होके बताया था कि वह यह एसी ऐसी बात है और एक लड़का मेरे को टोर्चर कर रहा है तो हम आये थ कोची या उसका परिचा आप से कैसे हुआ भावना और लड़की आई थी भावना म्रतका को आपके पास लेकर पहुंची थी अहां मेरे साथ की लड़की है यह बात पूरी तरह की से गलत है कि आपने और भावना ने मिलकर एक दिन पहले साहिल के ऊपर कट्टा ताना कोई उसको धंगाने कोशिश करी तो सर यह बताओ ना मैं यहां होता गया अब उसके पास चाकू ता उसने चाकू उस लड़की को मार दिया मेरे पास कट्टा बंदु को तो मैं भी मार सकता था उसको भी तो बात है दंगा था क्यों मैं और धंगा तो सर है भी निए उसको कोई साहिल ने क्यों मार दगी को मारा क्यों आपने क्यों कि उस लड़की से भी बात की है और आपने साहिल को समझाने की कोशिश करी क्योंकि यह बता है क्योंकि उसने आती मेरे को भाही ही बोला था और मैं उसकी मदद ही करना था पर जो किसी की मदद करना गुना है तो आगे से नहीं करेंगा अपने साहिल को समझाने की कोशिश करी क्योंकि यह बता है यह उसका डेली रुटीन था वहां से आना जाना तो उसने घेर को गया नाम आ रहा है नितू का नीतू को कबसे जानती थी अभी यह तो पता नहीं सर वो सुनने में भी आया कि नीतू के साहते ही रहती थी झाल झाल